दोस्तों, अक्सर ये पूछा जाता है कि एक वर्ड में कितने Syllables होते हैं, Syllables कितने तरह के होते हैं और इसका क्या क्या नाम है। तो आज का हमारा टॉपिक होगा Syllables. तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, Syllables इंग्लिश लिटरेचर की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। इससे हम वर्ड तोड़ना सीखेंगे। अगर आप इंग्लिश लिटरेचर के स्टूडेंट हो तो आपको rhetoric, phonetics ये सब सीखना पड़ेगा, तो तब Syllables कितना ज़रूरी है सीखना ये आपको समझ में आएगी। दोस्तों, एक वर्ड में जितने वावल साउंड्स होते हैं उसे Syllables कहा जाता है। तो वावल साउंड कौन सी कौन सी होती है दोस्तों? इंग्लिश में A, E, I, O, U, ये जो पांच साउंड्स है इसे हम वावल साउंड कहते हैं। अब Syllables काउंट हम दो तरीके से करेंगे, एक होगा वर्ड ब्रेकिंग प्रोसेस और दूसरा होगा वावल काउंट प्रोसेस। दोस्तों, आपको बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स मिल जाएंगे जहाँ पे आपको वावल काउंट प्रोसेस सिखाया जाएगा, लेकिन वर्ड ब्रेकिंग प्रोसेस सिखाया नहीं जाता है। लेकिन ये दोनों प्रोसेस ही जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप दो प्रोसेस जानेंगे तब आपको वर्ड तोड़ना बहुत ही ईजी होगा और कितने Syllables है वहाँ पे आप ये भी काउंट करेंगे बहुत ईजीली। दोस्तों, वर्ड तोड़ना तो हम सीखेंगे ही, उसके पहले हम ये बता देते हैं कि Syllables चार तरह के होते हैं। एक मोनोसिलेबल, डाइसिलेबल, ट्राइसिलेबल और पॉलीसिलेबल। अब दोस्तों चलते हैं कि वर्ड को कैसे ब्रेक करके हम Syllables काउंट करेंगे। तो चलिए, तो पहले हम मोनोसिलेबल के बारे में जानेंगे। जिस वर्ड में सिर्फ एक सिलेबल होती है उसे मोनोसिलेबल कहते हैं। अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं, जैसे कि कैट। तो दोस्तों, इस वर्ड को तोड़ा नहीं जा सकता है, एक बार में ही कहा जाता है कैट। इसको आप क्या एट ऐसे नहीं कह सकते हो, इसलिए यह एक मोनोसिलेबल है। और अगर भावल की तरफ से आप देखेंगे तो यहाँ पे एक ही भावल का साउंड होता है, एक क और ट, इसके बीच में ए, कैट। तो ये जो आ एक साउंड आती है ना भावल वाली, तो इसलिए यहाँ पे एक भावल है और इससे एक मोनोसिलेबल कहा जाता है। दूसरा एग्जाम्पल देखिए, बैट। इसको भी तोड़ा नहीं जा सकते, एक बार में कहा जाता है बैट। यहाँ पे भी एक ही वावल है ए। मैन, इसको भी तोड़ा नहीं जा सकता, इसको भी हम ऐसे कहते हैं कि मैन, तो यहाँ पे भी एक ही वावल साउंड है। और एक एग्जाम्पल देखिए पेन, इसको भी हम ऐसे नहीं कहेंगे कि पे एन, इसको हम एक बार में कहते हैं पेन। यहाँ पे भी एक वावल साउंड है ए, ए पेन, मतलब ए जो वावल साउंड आती है इसलिए एक वावल साउंड है और इसलिए ए भी एक मोनोसिलेबल है। अब दोस्तों हम डाइसिलेबल के बारे में जानेंगे। दोस्तों डाइसिलेबल में क्या होता है, एक वर्ड को अगर हम तोड़ेंगे तो अगर दो सिलेबल वहाँ मिल जाए या फिर दो भावेल वहाँ पे मिल जाए तो उसे हम डाइसिलेबल कहते हैं। अब एग्जाम्पल्स देखिए, जैसे कि बेबी, तो इस वर्ड को अगर हम तोड़ेंगे तो इसका दो पार्ट आएगा, एक आएगा बे और दूसरा आएगा बी, बे बी। तो दो पार्ट में ए डिवाइड हो गया है, इसलिए ए एक डाइसिलेबल है। और यहाँ पे अगर आप भावेल भी आप काउंट करेंगे तो दो भावेल मिलेंगे, एक बे मतलब ए और दूसरा आएगा बी मतलब ई। तो ए और ई दो भावेल आते हैं, इसलिए ए डाइसिलेबल है। दूसरा एग्जाम्पल देखिए, पार्सन। यहाँ पे भी हम इसको अगर हम डिवाइड करेंगे तो दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा, जैसे कि पर, दूसरा आएगा सन, तो पर सन, तो दो पार्ट हो गए, इसलिए ये भी एक डाइसिलेबल है। और भावेल भी अगर आप देखेंगे तो दो भावेल यहाँ पे भी मिलते हैं, जैसे कि पर आ और सन आ, तो दो आ यहाँ पे मिल जाते हैं, इसलिए ये भी एक डाइसिलेबल है क्योंकि यहाँ पे दो भावेल है। तीसरा एग्जाम्पल देखिए, विन डो। इसको अगर हम डिवाइड करेंगे तो दो पार्ट मिल जाएगा, एक होगा विन, दूसरा होगा डो, तो इसलिए ये भी डाइसिलेबल है। और यहाँ पे अगर आप भावेल भी काउंट करेंगे तो देखिए विन, विन, ई मतलब एक भावेल ई और डो मतलब ओ, तो ई और ओ दो भावेल मिलते हैं, इसलिए भी ये डाइसिलेबल है। अब दोस्तों हम ट्राइसिलेबल के बारे में जानेंगे। दोस्तों अगर किसी वर्ड को हम डिवाइड करें तो अगर हमें तीन पार्ट मिले तो उसे हम ट्राइसिलेबल कहते हैं। और दूसरे तरीके से अगर हम कहें तो एक वर्ड में अगर हमें तीन भावेल मिल जाए तब भी हम उसे ट्राइसिलेबल कहेंगे। एग्जाम्पल देखिए, ब्यूटीफुल, यहाँ पे इसको हम डिवाइड करेंगे तो हमें मिलेगा ब्यूटीफुल, मतलब तीन पार्ट हमें मिल जाते हैं, इसलिए ये ट्राइसिलेबल है। तो अगर हम भावेल की बात करें तो यहाँ पे हमें तीन भावेल मिलते हैं दोस्तों। एक देखिए beau, you, T, E, full, उ, मतलब यू, ई, उ, ये जो तीन भावेल हमें मिलते हैं इसलिए इसे हम ट्राइसिलेबल कहेंगे। दूसरा एग्जाम्पल देखिए, वंडरफुल, वंडरफुल, तो यहाँ पे हमें तीन पार्ट मिलते हैं, इसलिए हम इसे ट्राइसिलेबल कहेंगे। और अगर भावेल काउंट करें तो देखिए वन, तो यहाँ पे ओ, डर, यहाँ पे आ, फुल, यहाँ पे उ, तो तीन भावेल्स मिलते हैं, इसलिए भी ये ट्राइसिलेबल है। अब दोस्तों हम पॉलीसिलेबल के बारे में जानेंगे। दोस्तों अगर हम किसी वर्ड को डिवाइड करें और वहाँ हमें तीन से अधिक मतलब तीन से ज़्यादा पार्ट मिल जाए तो उसे हम पॉलीसिलेबल कहेंगे। यहाँ पे हमें चार पार्ट मिल सकते हैं, पांच पार्ट मिल सकते हैं, कोई बात नहीं। तो चार पार्ट भी मिले और पांच पार्ट मिले, छः पार्ट मिले, कुछ परवाह नहीं, उसे हम एकदम आंख बंद करके पॉलीसिलेबल कहेंगे। अब एग्जाम्पल देखिए, जैसे कि एक्नॉलेजमेंट, यहाँ पे हमें चार पार्ट मिलते हैं दोस्तों। देखिए एक होता है एक नो लेज मेंट। तो यहाँ पे चार पार्ट मिलते हैं, इसलिए हम इसे पॉलीसिलेबल कहेंगे। और अगर भावेल काउंट करें तो देखिए एक होता है एक जहाँ पे ए, नौ जहाँ पे अ, लेज जहाँ पे ए, मेंट जहाँ पे ए, तो ए अ ए ए, ये चार भावेल्स मिलते हैं, इसलिए भी ये पॉलीसिलेबल है। दूसरा एग्जाम्पल देखिए, मिस अंडरस्टैंडिंग। यहाँ पे कितने पार्ट्स मिलते हैं? मिस अंडरस्टैंडिंग, मतलब पांच पार्ट्स मिलते हैं दोस्तों यहाँ, इसलिए ये भी एक पॉलीसिलेबल है। और अगर भावेल काउंट करेंगे तो देखिए एक होता है मिस जहाँ पे ई, आन जहाँ पे आ, डर जहाँ पे अ, स्टैंड जहाँ पे आ, डिंग जहाँ पे ई। तो ये पांच भावेल्स भी यहाँ पे हमें मिल जाते हैं और इसलिए भी ये एक पॉलीसिलेबिक वर्ड है। तो दोस्तों हम इस वीडियो में ये दिखाया कि Syllables को अगर हम डिवाइड करेंगे तो दो तरीके से होगा, एक होगा वर्ड ब्रेक करके और एक होगा वावल काउंट करके। तो आप दोनों प्रोसेस यूज़ कर सकते हो। वर्ड ब्रेक करना तो आपका मेंटल पावर से होगा और वावल काउंट प्रोसेस ये आपको सीखना पड़ेगा। तो दोस्तों जो प्रोसेस आपको अच्छे लगे तो वही प्रोसेस आप यूज़ करना, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों यही था आज का हमारा वीडियो। तो अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो लाइक कमेंट ज़रूर करना, अपने दोस्तों के साथ भी वीडियो ज़रूर शेयर करना और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। Thank you very much for watching my video. Thank you very much.